साउथ सिनेमा के सुपरस्टार प्रभास अपना 45वां जन्मदिन मना रहे हैं और उनके फैंस के लिए इससे बड़ी कोई खुशी नहीं हो सकती। जी हाँ, अपने जन्मदिन पर प्रभास ने ऐसा तोहफा दिया है जो सीधा दिल में उतर गया। उनकी अपकमिंग फिल्म राजा साहब का मोशन पोस्टर और भाई साहब पोस्टर देखकर ऐसा लगा कि डर और हंसी का कॉम्बो ऑफर मिलने वाला है, क्योंकि ये कोई आम फिल्म नहीं बल्कि एक धमाकेदार हॉरर कॉमेडी है। आप प्रभास को तो आप जानते ही हैं, बाहुबली वाले प्रभास, जिसने पूरे इंडिया में अपने एक्शन से ऐसा हल्ला मचाया कि गली-गली में उनके डायलॉग्स गूंजने लगे। लेकिन लगता है प्रभास अब थोड़ा चिल मूड में आ गए हैं, तभी तो इस बार कॉमेडी का तड़का लगाने के लिए तैयार है। राजा साहब का मोशन पोस्टर ऐसा है कि देखकर ही हंसी और डर दोनों का कॉम्बिनेशन समझ में आता है। पोस्टर में एक घने जंगल के बीच पियानो की धुन बज रही है। ऐसा लग रहा है कि कोई शातिर भूत संगीत की क्लास लेने बैठा हो। और तभी खंडर हवेली का दरवाजा क्रिक करके खुलता है, जैसे कोई बिन बुलाया मेहमान अंदर आ गया हो। दरवाजा खुलते ही सामने दिखता है प्रभास, मुंह में सिगार, आंखों में चमक और राजा साहब के अंदाज में एक बड़ी सी कुर्सी पर बैठे हुए। ऐसा लग रहा है कि भाई साहब अपनी पार्टी में लेट आए हों और अब बोल रहे हो चलो शुरू करें। फैंस तो बस प्रभास के इस नए अवतार पर फिदा हो गए हैं। एक्शन के बाद अब प्रभास कॉमेडी और हॉरर के मसाले में पूरी तरह से डूब कर आएंगे। इस बात की गारंटी तो मोशन पोस्टर देखकर ही लगाई जा सकती है। और हाँ, फैंस की एक्साइटमेंट का क्या कहना, जैसे ही मोशन पोस्टर रिलीज हुआ सोशल मीडिया पर मीम्स की बारिश शुरू हो गई। प्रभास हॉरर कॉमेडी में अब तो भूत भी हंसी से मर जाएगा। राजा साहब 10 अप्रैल 2025 को रिलीज होने वाली है और भाई साहब लगता है ये मूवी धमाके पर धमाका करेगी। इससे पहले हमने प्रभास को बाहुबली, साहो और सलार जैसी एक्शन मूवीज में देखा है, जहां उन्होंने सब कुछ उड़ा कर रख दिया था। अब देखना ये है कि वो हंसी और डर के इस कॉम्बिनेशन को कैसे मैनेज करते हैं।
वैसे सिर्फ राजा साहब ही नहीं, प्रभास की आने वाली फिल्मों की लिस्ट भी काफ़ी लंबी है। स्पिरिट और सलार टू के साथ वो जल्द ही वापस एक्शन की पिच पर उतरेंगे, लेकिन फिलहाल हम सब राजा साहब के सिगार वाले भूत अवतार का इंतजार कर रहे हैं। तो बस तैयार हो जाइए हंसी, डर और प्रभास की सुपरस्टार पावर का मजा लेने के लिए। और भाई साहब, अगर आपको ये वीडियो सच में अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए धमाके के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, देखते रहिए।